पन जब आ जाए, शरीर धीरे धीरे वृद्धावस्था की तरफ जब जाने लगे तो जीव को, मनुष्य को चाहिए कि भजन करना चाहिए। गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी श्री रामचरितमानस में लिखा है कि चौथे पन नृप कानन जाहि। चौथे पन में राजा महाराजा लोग देखते थे कि अब दुनिया का राजकाज देख लिए, अब चलते हैं भजन भाव करते हैं। लेकिन अब उल्टा हो रहा है, चौथे पन नृप कारण जाहि। अब चौथेपन में लोग भक्ति भजन से दूरी बना रहे हैं और रिटायर हो हो करके आते हैं घर में। उसके बाद <clears throat> पतोहू के बात से गारी लात बेटा का खाते हैं, फिर भी भगवान का भक्ति भजन याद नहीं आता है, संसार में आसक्त ही रहते हैं। इसलिए मन को हमेशा समझाना है कि चौथेपन में भगवान का भजन ज़्यादा से ज़्यादा करना है और माया मोह में कम रहना है, नहीं तो चौथेपन नृप कारण जाहि, उसी ओखरी में रात दिन कड़ाएगा खुनाएगा। ओ।